हलो स्टुडेंट्स, वेलकम बेक टू मंदीप एजुकेशन एकेडमी यूटीब चैनल, आज हम क्लास 11 तर्म 2 के फस्ट चैप्टर यानि मेकैनिकल प्रॉप्टिटीज आफ सॉलिट्स का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक डिसकस करने जा रहे हैं, जो कि यह स्ट्रेस कर्व for a metallic wire, एक metallic wire के लिए stress और strain के बीच का graph plot किया गया है, graph बहुत important है, बहुत different questions इस graph से बन जाते हैं, पूरा का पूरा graph explain करने को भी आता है, बहुत सारी terms हैं इसके अंदर, एक एक चीज में आपको detail में बताऊंगा और बहुत जल्दी से बताऊंगा, तो जैसे एक wire है हमने उस पे stress apply किया, अगर strain बहुत कम produce हुआ है, यानि कि strain है less than 1%, बहुत कम strain produce हुआ है, तो for that starting region, hooks law obey होता है, और stress और strain जो है, वो directly proportional होते हैं, और stress strain graph straight line होता है, ये वाला region है OA, जिसमें stress strain graph जो है, वो straight line है, इस OA region को बोलते है, proportional region, और इस A को बोलते है, proportional limit, क्योंकि इस A क बाद graph जो है, वो अपनी linear shape खो देता है, और curve हो जाता है, यहां तक graph रहेगा आपका linear, A तक graph रहेगा linear, जो यह कहता है, अगर यह straight line है, तो यह कहता है कि stress और strain directly proportional है, जैसे जैसे आप stress apply करते जाते हो, उसी manner में, उसी ratio में strain बढ़ता जाता है, बट एक particular stress तक, यानि यहां इस point A तक, अब beyond point A, this point A is called proportional limit, जो पहला important point है, term है इस curve के अंदर, proportional limit, मतलब वो point जहां तक stress और strain proportional है, ठीक है, beyond proportional limit चलते हैं, अगर आप proportional limit के आगे जाओ, मतलब stress और बढ़ाओ, हम धीरे धीरे अब stress strain कर बना रहे तो धीरे धीरे stress बढ़ाते जा रहे हैं, और देख रहे है strain के साथ, क्या हो रहे हैं, तो हमने graph plot कर दिया, अब beyond this point, अगर आप stress बढ़ाते हो, तो यह linear नहीं रहेगा, यहां से curve होने लग रहा है, यह देख रहे हैं, A से B यह curve होने लग रहा है, तो B एक खास point है, B को बोलते है yield point, yield point, yield point का क्या मतलब है, yield point का यह मतलब है, कि B point तक लाकर भी, अगर आप stress पूरी तरह से हटा दो, तो wire अपनी shape regain कर लेती है, A point तक भी ऐसा ही होगा, A point तक लाकर अगर आप stress पूरी तरह remove कर देते हो, तो wire अपनी shape regain कर लेगी, लेकिन A तक straight line है, और B तक straight line नहीं है, लेकिन B आखरी ऐसा point है, wire की stress का आखरी ऐसा point है, जहां तक stress लगा के अगर आप remove कर दो तो ये अपनी shape regain कर लेगा यानि अगर मैं stress कम करता चलूँ तो जो वापस में आऊँगा वो point सारे इसी line पर लाई करेंगे जो strain थी पहले भी उस stress के corresponding अभी उस stress के corresponding वही strain रहेगी अगर मैं stress कम करता जाता हूँ B तक लाकर तो B को हम लोग क्या बोलते हैं B को हम लोग बोलते हैं yield point या फिर elastic limit elastic limit क्यों बोलते हैं इसको because यहां तक wire elastic है elastic region वो होता है जहां stress और strain जो है वो proportional होते है elastic limit मतलब stress और strain proportional नहीं stress और strain तो A तक proportional है elastic limit मतलब जहां तक elastic behavior show कर रही है wire मतलब जहां तक लाते-लाते stress हटाने पे वापस body अपनी shape regen कर लेती है हना पूरी तरह से regen कर लेगी wire वहां तक बोलते है elastic limit elastic limit के beyond शुरू हो जाता है plastic region beyond point B इसका plastic region शुरू हो गया मतलब beyond point B ऐसा होगा कि अगर आप stress हटाना शुरू कर दोगे और stress बिल्कुल 0 कर दोगे तो wire अपनी shape regen कभी नहीं करेगी for example यहां पर एक point है C which is beyond elastic limit यहां पर मैंने लाकर stress हटाना शुरू किया तो strain के जो points है graph पे वो यह path follow नहीं करेंगे यह path follow करेंगे जो मैंने dotted line से दिखाया है मैं stress कम करता जा रहा हूँ तो इस stress के corresponding यह strain है और करते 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 मैंने stress कर दिया 0 तो जब मैंने stress 0 कर दिया तब भी एक strain उसमें बचा रह जाएगा पूरी तरह से हमने stress अटा दिया फिर भी एक elongation wire में बची रह जाएगी and that elongation is called permanent set जो यहाँ पर OO' से हमने दिखाया है अगर हम C के beyond बात करें तो आप देख रहे हो कि curve जो है वो ऐसे हो रहा है ऐसे flat हाना ऐसे मतलब जैसे बिल्कुल सीधा उठता हुआ जा रहा था यह flat हो रहा है thinning start होने का क्या मतलब है कि अगर आप stress और नहीं भी बढ़ाओगे तो भी wire की जितनी already stress लगा चुके हो plus wire का खुद का weight उसकी वज़ा से उसकी length बढ़ती जाएगी आप imagine करो बहुत जद आपने weight लगा दिया thinning start होगी wire की तो खिषती जाएगी यह वो region है और उसके बाद भी beyond अगर आप stress बढ़ाते हो बढ़ाते हो तो d एक maximum value है stress की जो wire जहल सकती है उसके बाद हाथ खड़े कर देगी जी हमारे बसका नहीं है d को बोलते है ultimate stress या tensile strength ultimate ultimate maximum इस से जादा यह नहीं जहल सकती चीक है su से हमने इसको denote किया है यहाँ पर एक term जो yield point के corresponding जो stress है उसको yield strength बोलते है इसलिए उसको sy से denote किया है यह भी आपको याद रखना है yield point के corresponding जो stress है वो yield stress है और ultimate stress यह है जो maximum जहल सकती है wire आप देख रहे हो यह highest point होगा इस graph के उपर उसके बाद यह graph नीचे ही ठीक है अब आपको होगे highest है तो यहाँ पर टूटी क्यों नहीं है अभी बात करते हैं तो यह जो ultimate stress है stress क्या होता है force upon area so this is the maximum load maximum load divided by original area of cross section original area of cross section maximum load एक दम से नहीं आप धीरे धीरे बढ़ारे हो ना तो धीरे धीरे बढ़ाते बढ़ाते maximum load जितना आप apply कर सकते हो wire पे that divided by original area original area क्यों लिख रहा हूं कि यहां तक तो thinning start हो गया wire की originally जो आप ने लिए थी वो so this ratio is the ultimate stress यह maximum है जो जहेल सकता है इसके बाद अगर आप stress कम भी कर दोगे तो fracture point आएगा ही आएगा fracture point वो जहां पर यह wire कटक तूट जाएगी अगर आप कम भी कर दोगे तो भी fracture point आएगा आप wire को तोड़ने से रोक नहीं सकते और इस region में beyond ultimate stress आपका जो यह जो region रहेगा इसमें thinning जो है वो uniform नहीं होगी कहीं से wire जादा थिन हो जाएगी कहीं से थोड़ी मोटी रहेगी हम बोलते है necks and wastes develop हो जाते हैं ठीक है ना कमर और घर्धन develop हो जाता है मतलब जैसे body होती है आँसे पतली फिर मोटी होगी फिर पतली होगी इस तरीके से और ultimately अगर आप उसके बाद stress कम भी कर दो देखो stress कम हो रही है लेकिन strength अब भी क्या है बढ़ ही रही है एक बार ultimate stress के बराबर stress आपने लगा दी उसके बाद कम भी कर दो कुछ होने वाला खिचेगी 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 और finally तूटेगी तो जिस point पर wire तूटती है उसको बोलते है fracture point और यह इसके corresponding यहां पर कोई stress होगी जिस पर यह तूट गई है इसको बोलते है O से लेकर B तक elastic region है B से लेकर E तक plastic region है क्योंकि यहां तक लगाने पर stress wire अपना shape regain न बढ़ रही है और stress नहीं भी लगाओगे तो अपने आप इसकी stress इसकी जो strain है वो बढ़ रही है ना length बढ़ रही है तो इसको क्या बोलते है plastic flow तो यह सारी terms आपने इसमें याद रखनी है I hope आपको समझ में आ गया होगा detail में यह curve पूरा का पूरा curve बनाने को भी आ जाता ह है पांच नंबर में काफी terms है इसमें तो पांच terms दे देते हैं बोलते हैं इसको explain करो या चोट चोटे question भी आ सकता है एक नंबर दो नंबर के यह सिर्फ कव बनाना हो तो एक यह दो नंबर का question आ सकता है ठीक है तो इसको अच्छे से prepare कर लेना मैं आप से मिलता हूं next lecture में तक के लिए all the very best